हेलो दोस्तों आप समी का हमारा अपना चैनल हाउस प्लान अड़ा में स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 42 फीट बाई 26 फीट साउथ फेस हाउस प्लान की दोस्तों दच्चिन मुकी मकान के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम डेली वेसिस पर हाउस प्लान, हाउस डिजाइन और गया के कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हैं दोस्तो यदि आपका कोई भी क्वेरी हो हाउस प्लान से रिलेटेड हम एक कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं उसे हम वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रियत्न करेंगे और यदि आधिक जनकारी चाहिए किसी भी हाउस प्लान से रिलेटेड तो हमने डिस्क्रिप्सर में लिंक दे दिया है वहाँ से आप जाकर अधिक जनकारी प्राप कर सकते हैं और हाउस प्लान फ्री अब कोई डाउनलोड भी कर सकते हैं बिना किसी चार्च के दोस्तो अधिक वक्त ना लेते हुए बढ़ते हैं वीडियो के वार। दोस्तो ये है इस हाउस का फ्रेंट एलिवेशन जो देखने में काफी खुबसूरत है। हम इस हाउस का टूडी प्लान के बारे में बात करते हैं। दोस्तों यह है इस house का 2D plan जो 42 feet by 26 feet में design किया गया है हम हरे के रिए को measurement के साथ देखेंगे उससे पहले हम outer दिवार के बारे में देख लेते हैं जितने भी outer दिवारे हैं सारी 10 inch के हैं और अंदर की दिवारे जो हैं सारी 5 inch के हैं हम सबसे पहले gate से इंटर कहते ही हमें मिलता है parking area जिसका measurement है 11 feet by 15 feet parking area से पहले हम एक गली type रास्ता मिल जाता है जिससे हम सीड़ी के तरफ staircase के तरफ आराम से जा सकते हैं अब देख सकते हो staircase जिसका measurement है 10 feet by 6 feet 3 inch जिसे हम आसानी से जा सकते हैं और आगे बढ़ते ही हम गंबला रखने के लिए बहुत ही अच्छा space मिल जाता है इसका measurement है 28 feet by 3 feet 5 inch जैसे हम parking area से आगे बढ़ते हैं हम इंटर करते ही सबसे पहले हम मिलता है hall area जहां हम dining area भी include कर दिया है इसका measurement है 10 feet by 18 feet अब आसानी से टीवी सोफा वगरा इसमें लगा सकते हैं इसका window हमने एक दिया है अब हम बात करते हैं bedroom no.1 की जिसका measurement है 11 feet by 13 feet एक standard size हम इस bedroom के लिए कह सकते हैं इसमें भी हमने एक ही window दिया हुआ है दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते ही हमें मिलता है एक common toilet bath जिसका measurement है 6 feet by 7 feet एक अच्छा खासा space हमें इस common toilet bath में मिल जाता है इस common toilet bath से बाहर आते ही हमें एक छोटा खासा space मिलता है जहां से एक bedroom के लिए door हमने दिया हुआ है इसका measurement है 11 feet by 12 feet में इस bedroom को design किया गया है इसका window हमने गली वाले रास्ते में निकाला है जैसे ही हम इस bedroom से बाहर आते हैं dining area से cross करते ही हम एक पूजा रूम मिल जाता है जिसका measurement है 6 feet by 8 feet आप देख सकते हो अच्छा खासा space इस पूजा रूम में भी हमें मिल जाता है पूजा रूम के जस्ट बगल में हमें मिलता है kitchen जिसका measurement है 11 feet by 8 feet अच्छा खासा space इस kitchen मिलता है एक standard space हमें kitchen मिल जाता है हमने kitchen में एक store room भी दिया हुआ है जिसका measurement है 3 feet 5 inch by 6 feet 5 inch जहां हम kitchen का कुछ भी item आसानी से एर रख सकते हैं तो दोस्तो यह था आज का house plan आपको कैसा लगा हमें comment box में जरूर बताएं जैसा कि मैंने पहली बताया है यदि आपको कोई query हो house plan से related तो हमें comment box में बताएं हम उसे वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने का प्रयत्न करेंगे मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में एक new plan के साथ तब तक के लिए bye bye हुआ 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 है